अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज मैं बनाऊंगी white chicken karahi, जो देखने में आप लोगों को इंतहाई मज़ेदार और शानदार लग रही है। और इसमें जो इंग्रेडिएंट्स आएंगे वो भी बहुत आसान और इजी हैं। चलें जी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने एक पैन में एक चम्मच ज़ीरा और एक चम्मच धनिया लिया है, जिसको हम अच्छे तरीके से रोस्ट करेंगे। अब यहाँ पे मैंने एक बाउल लिया और उसमें हम हम डालेंगे थ्री टेबल स्पून योगर्ट, दही लेंगे। अब इसको हमने इसके अंदर डालना है एक चम्मच, ये मेरे पास है काली मिर्च, और अब हम डालेंगे वाइट पेपर हाफ चम्मच और एक चम्मच नमक। अब हम एक पैन लेंगे और इसके अंदर हम डालेंगे हाफ कप ऑयल। अब इसके अंदर जाएगा हमारा चिकन। यहाँ पे मैंने लिया है वन के जी चिकन, ये शामिल करूँगी इसके अंदर। आपने एहतियात के साथ चिकन अंदर डालना है ऑयल में, ताकि जो ऑयल की छींटें हैं वो आपके ऊपर ना पड़ें। चलें जी, हमारा ये तकरीबन सारा चिकन इसके अंदर चला गया है। अब हम डालेंगे इसमें एक भरकर चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट, ताकि जो हमारे चिकन में स्मेल वगैरह है वो ख़त्म हो जाए और ये अच्छे तरीके से इसके साथ फ्राई हो। और अब हम डालेंगे, ये मैंने कूट ली थी हरी मिर्चें, मेरे पास तीन अदद हरी मिर्चें ली थी मैंने, जिनको कूट लिया था। अब यहाँ पर भी मैं थोड़ा सा नमक शामिल करूँगी चिकन में, ताकि ये अच्छे तरीके से फ्राई हो ऑयल के अंदर। प्यारा सा एक गोल्डन कलर लेकर आना है हमने चिकन के ऊपर। अगर आप लोगों को मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो आप लोगों ने Mere channel ko zaror subscribe करना है, ताकि आप लोगों को mazeed recipes भी मिलती रहें। चलें जी, इसको हम कवर करेंगे इसकी लिड के साथ तकरीबन फाइव मिनट्स के लिए। जैसे ही फाइव मिनट्स होंगे हम इसका ढक्कन ओपन करेंगे और देखेंगे इसमें से इसने थोड़ा सा पानी भी छोड़ दिया है। अब हम इसमें शामिल करेंगे वो योगर्ट जो हमने बना लिया था काली मिर्च, सफ़ेद मिर्च और नमक के साथ, वो इसके अंदर शामिल करेंगे, ताकि ये दही के पानी में भी अच्छे तरीके से तैयार हो, बने, और ताकि हमारा चिकन भी इसके साथ गल जाए। एहतियात करनी है, आप नीचे से चूल्हा बंद कर देना है, तब आपने योगर्ट डालना है, इससे आपका दही फटेगा नहीं, बिल्कुल ठीक रहेगा।
अब मैंने ये चूल्हा ऑन कर लिया था। अब यहाँ पे मैं डालूँगी वही जो हमने रोस्ट की थी ज़ीरा और धनिया, इस जिस और उसको रोस्ट करने के बाद आपने कूट लेना है। तो ये इसकी शक्ल इस तरह आएगी कुछ। और ज़ीरे से और धनिया से ही इसका जो जायका है ना white chicken karahi का, बहुत अच्छा आएगा। चलें जी, इसको हम अच्छे तरीके से इसमें शामिल करते हैं। अब इसे देखें, इसकी लुक कितनी अच्छी लग रही है, वाइट वाइट लगना स्टार्ट भी हो गया ये। अब इसको हम कवर करेंगे लिड के साथ और इसका पानी जब तक ड्राई नहीं हो जाता जब तक हमने पकाना है। तो आप देख सकते हैं इसका पानी ड्राई हो चुका है तकरीबन और ऑयल ऊपर आना स्टार्ट हो गया। इसको हम थोड़ा सा और भुनेंगे ताकि ये अच्छे तरीके से पक जाए। तो आप देख सकते हैं बहुत अच्छा कलर आया है इसके ऊपर। अब इसका जो एक मेन इंग्रेडिएंट है वो है क्रीम, वो हमने इसके अंदर शामिल करनी है। ये देखें जी, ये बिल्कुल इसका जो पानी है बिल्कुल ड्राई हो चुका है और जो हमारा ऑयल है बिल्कुल ऊपर आ गया है और इसमें थोड़ी सी ग्रेवी भी है, ऐसा नहीं बिल्कुल खुश्क है। अब हम इसमें शामिल करेंगे हाफ़ कप क्रीम, ये जाएगी इसके अंदर। अब इसको हमने अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। अच्छा, यहाँ पे मैं डाल रही हूँ हाफ़ चम्मच, मैंने यहाँ पे कूटी हुई लाल मिर्च भी शामिल की है। जो लोग ज़्यादा स्पाइसी खाते हैं ना थोड़ा सा, तो फिर आप ये डाल लें। इससे क्या होगा, white chicken karahi का जो कलर है वो भी ख़राब नहीं होगा और आपको स्पाइसी खाने को भी मिल जाएगा। तो मैंने यहाँ पे हाफ़ चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च शामिल कर की थी। तो देख सकते हैं आप, कलर नहीं ख़राब हुआ, एज it is ही है। बहुत अच्छा कलर आया है ऊपर। अब यहाँ पे मैं शामिल करूँगी हाफ़ चम्मच गरम मसाला। ये आपने एंड पे शामिल करना है, क्योंकि अगर आपने फ़र्स्ट में शामिल कर देंगे, इसको पहले शामिल कर देंगे तो ये फिर अपना इसका कलर ख़राब हो जाएगा। चलें जी, ये तैयार है। अब इसको मैं गार्निश करती हूँ अदरक के साथ और धनिए के साथ, और ऊपर थोड़ी हरी मिर्ची भी आप डाल सकते हैं। तो आप देख सकते हैं इसकी लुक कितनी बेहतरीन और कितना लजीज लग रहा है ये देखने में, इंतहाई मज़ेदार था। आप इसको सर्व करें गर्मा गर्म रोटी के साथ या तंदूर की रोटी हो उसके साथ, और एंजॉय करें और मुझे अपनी दुआ में शामिल रखें। अल्लाह हाफिज़।